नमस्ते दोस्तों, आज का ये वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम बीएड सेकंड ईयर में जो है देखिए आपका पेपर होता है ना creative and inclusive school, उसमें तो आपके लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं। तो उनमें से कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का चुनाव करके हम आपके लिए इस वीडियो में देखिए लेकर के आए हैं, ताकि आने वाले एग्जाम में अब मैक्सिमम नंबर से यहाँ पर देखिए पास हो सके। देखिए आप यदि आप मेन पेपर दे रहे हैं तो भी आपके लिए बेनिफिट है, आप एक्स स्टूडेंट है या फिर बैक पेपर हो तो उन सभी के लिए देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन जो है इस वीडियो में हम Cover करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो और चलते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ। देखिए सबसे पहले क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में ना जाने कितनी बार देखिए आप पर रिपीट हो चुका है। देखिए सहयोगी अधिगम के बारे में देखिए कि ये क्वेश्चन है और बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसके बारे में थोड़ा सा देखिए हम पढ़ लेते हैं कि सहयोगी अधिगम एक्चुअल में होता क्या है। तो देखिए सहयोगी अधिगम जिसे हम कोऑपरेटिव लर्निंग भी कहते हैं या फिर हम इसे कह सकते हैं सहयोगात्मक शिक्षा देने की वह प्रक्रिया है जिसमें विद्यार्थी आपस में मिलजुल कर सीखते हैं, यानी कि ग्रुप स्टडी यहाँ पर आप इसे कह सकते हैं। चार विद्यार्थी आपस में एक दूसरे बातचीत करके सीखते हैं तो उसे देखे कि सहयोगी अधिगम यहाँ पर कहा जाता है, यानी कोऑपरेटिव लर्निंग यानी कि ग्रुप स्टडी। तो आप इसे देखिए अच्छे से देखिए नोट डाउन कर लीजिएगा अपनी कॉपी में और आप इसे अपनी बुक में ढूंढिएगा, बहुत ही अच्छे से इस क्वेश्चन को देखिए तैयार करिएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा चुका है। अब यहाँ पर देखिए आपका वो एक क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट। देखिए इस पेपर को यदि आपको पास करना है ना तो मैं आपको देखिए कि ये बात बता दूं कि आपको समावेशी शिक्षा के बारे में तो एक सौ एक परसेंट यहाँ पर पता होना चाहिए यदि आप इस पेपर में पास होना चाहते हैं, क्योंकि ये पूरा का पूरा पेपर जो है ना वो समावेशी शिक्षा के ऊपर यहाँ पर देखिए बेस्ड है। तो यहाँ पर देखिए पूछा गया है कि समावेशी कक्षा कक्ष प्रबंधन क्या है, इसके बारे में देखिए आपको बताना है। तो इसके बारे में थोड़ा सा देखिए हमने बताने का प्रयास किया है। एक्चुअल में होता क्या है कि समावेशी शिक्षा एक ऐसी शिक्षा है जिसके अंतर्गत शारीरिक रूप से देखिए बाधित तथा सामान्य बालक जो है ना वो साथ साथ सामान्य कक्षा में शिक्षा ग्रहण करते हैं और अपंग बालकों को यहाँ पर कुछ अधिक सहायता प्रदान की जाती है। इस प्रकार समावेशी शिक्षा की होती क्या है कि अपंग बालकों के पृथक्करण के देखिए विरोधी वो व्यवहारिक समाधान है। यानी कि होता क्या है समावेशी शिक्षा में क्या होता है, एक सामान्य बालक और शारीरिक रूप से अपंग बालक दोनों को देखिए एक ही कक्षा में पढ़ाया जाता है, एक ही क्लासरूम होता है, एक ही तरह का सिलेबस होता है, उन्हें साथ साथ बैठाकर यहाँ पर देखिए पढ़ाया जाता है ताकि अल जो अपंग बालक जो होते हैं वो अपने आप को अलग महसूस ना करें। हाँ, लेकिन समावेशी शिक्षा में अपंग बालकों पर ना थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। तो यही होती है आपकी समावेशी शिक्षा कि सामान्य बालक और अपंग बालक को दोनों को एक साथ बढ़ाकर एक सामान्य शिक्षा देना और अपंग बालकों पर थोड़ा सा अधिक ध्यान देना। तो ये देखिए समावेशी शिक्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पढ़ते हैं। देखिए अब मैं देखिए ये भी देखिए समावेशी शिक्षा के ऊपर ही बेस्ड है, लेकिन क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है कि समावेशी शिक्षक की विशेषता बताइए। यदि आप किसी ऐसे कॉलेज के आपके अध्यापक बन जाते हैं किसी स्कूल के जिसमें समावेशी शिक्षा प्रदान की जाती है, तो आपके अंदर क्या क्या विशेषता यहाँ पर होनी चाहिए, इसके बारे में देखिए बात कर लेते हैं कि समावेशी शिक्षा एक ऐसी शिक्षा है जिसके अंतर्गत शारीरिक रूप से बाधित बालक तथा सामान्य बालक साथ साथ सामान्य कक्षा में देखिए शिक्षा ग्रहण करते हैं, जो कि देखिए मैंने आपको ऊपर भी बताया है। अपंग बालकों को कुछ अधिक सहायता प्रदान की जाती है। ध्यान देकर देखिए दोनों बालक आपकी कक्षा में हो गए, लेकिन जो अपंग बालक होते हैं ना उनकी थोड़ी सी आपको केयर करनी होगी, उन पर थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देना होगा। तो ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट विशेषता है आपकी यदि आप समावेशी शिक्षक बन जाते हैं तो। इस प्रकार देखिए समावेशी शिक्षा जो है ना अपंग बालकों के प्रतिकरण के विरोधी व्यवहारिक समाधान यहाँ पर आपका होता है। तो ये देखिए कुछ दो विशेषता मैंने आपको बताई। यदि आप देखिए इस क्वेश्चन को आप नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा अपने नोटबुक में, एक ना कॉपी लेके बैठिए और नोट डाउन करते रहिए। इसे आप अपनी जब बुक में देखेंगे ना उन्हें वहाँ पर देखिए बहुत ही अच्छे से यहाँ पर देखिए तैयार करके जाएगा। ये जो क्वेश्चन है मैं आपको कवर करवाने वाला हूँ ना इस वीडियो में, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और देखिए समावेशी समावेशी से ना आपका एक लॉन्ग क्वेश्चन में यहाँ पर देखिए पूछा जाएगा। हालांकि लॉन्ग क्वेश्चन की जो तैयारी है वो मैं अलग से कराऊंगा, अभी मैं केवल इस वीडियो में देखिए आपके लघु उत्तरीय प्रश्न यहाँ पर कराऊंगा। बीएड सेकेंड ईयर में आपके जितने भी पेपर है ना उन सभी के लॉन्ग क्वेश्चन और उन सभी के शॉर्ट क्वेश्चन देखिए बहुत ही जल्द मैं अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करने वाला हूँ। अब देखिए ई अधिगम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए आपका ई अधिगम होता क्या है इसके बारे में देखिए मैं आपको बताता हूँ। हालांकि अब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आप जो पढ़ रहे हैं ये भी देखिए ई अधिगम ही है। तो ई अधिगम एक्चुअली में होता क्या है कि ई अधिगम की जो प्रक्रिया है ना, छात्रों को इंटरनेट एवं एडटेक टूल के माध्यम से जुड़कर कहीं से किसी भी समय देखिए ज्ञान प्राप्त करने की, कौशल विकास करने की अनुमति प्रदान करता है। यानी कि इंटरनेट के माध्यम से देखिए हम जो है ई अधिगम करते हैं। जैसे कि मेरे पास भी देखिए फ़ोन लैपटॉप है, आपके पास भी फ़ोन है लैपटॉप है, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आप आपके पढ़ रहे हैं, इंटरनेट के माध्यम से पढ़ रहे हैं ना। तो यही आपका देखिए क्या होता है, ई अधिगम का एक उदाहरण है। एडटेक उपकरण की एक कुशल ऑनलाइन शिक्षण प्रक्रिया में देखिए मंच प्रदान करता है, यानी कि ऑनलाइन शिक्षा का देखिए एक मंच प्रदान किया जा रहा है। और आज की अगर मैं वर्तमान समय की बात करूँ तो बहुत ही ज़्यादा देखिए ट्रेंडिंग हो चुका है आपका ई अधिगम, और इन्हें ई लर्निंग सॉफ्टवेयर या फिर देखिए लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम कहा जाता है। तो देखिए मैंने थोड़ा सा आपको डिस्क्राइब करने की देखिए कोशिश की है कि आप ई अधिगम एक्चुअल में क्या होता है। ठीक है, यदि आप इसे अपनी बुक से तैयार करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छे से देखिए इसका आंसर पता चल जाएगा। चलिए अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हम पढ़ते हैं। देखिए समावेशी शिक्षा शिक्षक के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम। देखिए यदि आप समावेशी शिक्षक बन जाते हैं तो आपकी प्रशिक्षण के लिए भी देखिए कार्यक्रम किए जाते हैं। इसमें पाठ योजना को संशोधित करना आपको बताया जाएगा, वैकल्पिक मूल्यांकन विधि का उपयोग करना देखिए आपको बताया जाएगा, अतिरिक्त सहायता प्रदान करना शामिल हो सकता है। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कार्यक्रम थे। बाकी इसमें आपका देखिए पूरा का पूरा मैं कार्यक्रम की बात करूँ वो एक मैंने देखिए बताया। बाकी शिक्षकों को देखिए संबंधित शिक्षा के सिद्धांतों और दर्शन से देखिए परिचित करना, अरे एक देखिए ठोस आधार प्रदान करना भी देखिए, ये भी देखिए आप आपकी एक क्वालिटी होती है आपकी समग्र शिक्षा की। बाकी यदि आप इसे बुक से तैयार करेंगे, देखिए मेरा मेन मेन मोटिव केवल यही है कि मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको नोट डाउन करवा सकूँ। ये जो मैं आंसर आपको छोटे छोटे दे रहा हूँ केवल आपको बताने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो है किस तरह के देखिए क्वेश्चन के आंसर आपको देने हैं। बाकी आप इनका बुक से तैयार करेंगे तो इनमें बहुत ही ज़्यादा देखिए आपको लिखा हुआ है, लेकिन उसमें से कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने देखिए इस वीडियो में ऐड किए हुए हैं। अब आपको देखिए ये क्वेश्चन देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है देखिए आपका कि मानसिक मंदित बालक, मानसिक मंदित बालक क्या होते हैं। देखिए ये भी क्वेश्चन आपका एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका था कि होता क्या है इसके बारे में देखिए मैं आपको बताता हूँ कि औसत से देखिए कम बुद्धि अर्थात सत्तर से कम बुद्धि लब्धि वाले बालकों को देखिए मानसिक मंदित बालक यहाँ पर देखिए कहा जाता है। चलना सीखने में कभी सामान्य बालक की अपेक्षा देखिए कम ही चलते हैं। सबसे पहले देखिए दो से अधिक वर्षीय ले लेते हैं। यदि आप किसी बच्चे को देखिए सामान्य बालक जो आपका चलता है ना वो दो साल तक देखिए चलना अपने पैरों पर सीख सीख जाता है, लेकिन जो मानसिक रूप से कमज़ोर होते हैं वो थोड़ा सा ना ज़्यादा समय लेते हैं। हालांकि आगे जाकर वो भी देखिए सुधर जाते हैं, लेकिन देखिए दो वर्ष से ज़्यादा समय लेते हैं वो चलने में, बोलने में, ठीक है। और शब्द के उच्चारण में भी देखिए जीवन भर असामान्य रहते हैं, नहीं कुछ तुतलाहट उनके पर में आ जाती है। दूसरा कारण देखिए ये भी होता है कि बालक की कुछ बातें तो सामान्य होती है, परंतु कुछ पर वह देखिए उनका नियंत्रण नहीं होता है, वो कुछ भी बोल देते हैं, चाहे वो सही है या फिर गलत। तो ये भी देखिए मानसिक रूप के बालकों को देखिए पता चल जाता है कि वो मानसिक रूप से कैसा है। यह नियंत्रण यह जो नियंत्रण है वो कमी शारीरिक प्रक्रिया पर भी देखिए होता है और सोचने के ढंग पर भी आपका होता है। तो मानसिक बालक बुद्धि होता क्या है, तो सत्तर से कम उसकी बुद्धि लब्धि होती है। देखिए बुद्धि लब्धि का निकालने का सूत्र है ना वो आपको देखिए किताब से आराम से मिल जाएगा। तो ये दो पॉइंट मैंने आपको बताए हैं उनकी पहचान करने के। बाकी जब आप बुक से इसे तैयार करेंगे तो बारह से पंद्रह देखिए देखिए आपके कारण होते हैं जिनकी वजह से आप बच्चों की देखिए पहचान कर सकते हैं। अब एकीकरण शिक्षा क्या होता है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा चुका है और आने के पूरे पूरे चांसेस हैं कि एकीकरण शिक्षा क्या है। देखिए एकीकृत शिक्षण एक शिक्षण सिद्धांत है जो एकीकरण पाठों की दिशा में एक आंदोलन का वर्णन करता है, जो छात्रों का देखो पाठ्यक्रम में संबंध बनाने का मदद करता है। नहीं छात्र के पाठ और छात्र में दोनों में एक संबंध बनाने की देखिए एक प्रक्रिया होती है, उसी प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, एकीकरण शिक्षा कहा जाता है, ताकि वो पाठ में इंटरेस्ट लेकर पढ़ सके। जैसे कि देखिए मैं आपको पढ़ा रहा हूँ और आप पढ़ रहे हैं तो आप इंटरेस्ट लेकर पढ़ रहे हैं ना, तो यही देखिए आपका एकीकरण हो जाता है। नेक्स्ट देखिए कि समावेशी शिक्षा के लिए सरकारी योजना एवं प्रावधान बताइए। मैंने बताया ना, देखिए ये जो पूरा का पूरा पेपर है ना वो केवल इसी के ऊपर बेस्ड है, समावेशी शिक्षा। अब इसमें पूछा गया है कि समावेशी शिक्षा के लिए सरकारी योजनाएं एवं प्रावधान आपको बताने हैं। क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। अब इसमें थोड़ा सा मैं बताने का प्रयास करता हूँ कि समावेशी शिक्षा विशिष्ट आवश्यकता वाले बालकों को सामान्य बालक से अलग शिक्षा देने का विरोध करती है। बिल्कुल देखिए, बिल्कुल विरोध करती है समावेशी शिक्षा। समावेशी शिक्षा का ये मानना है कि सामान्य बालक और आपके जो आपके विशिष्ट बालक जो होते हैं वो समान रूप से एक ही कमरे में बैठ के एक ही शिक्षा ग्रहण करेंगे। हालांकि जो अपंग बालक होते हैं उनके ऊपर थोड़ा सा शिक्षक ज़्यादा ध्यान देते हैं। शिक्षा का देखिए समूहीकरण देखिए यह बताता है कि कि विशेष शैक्षणिक आवश्यकता की पूर्ति के लिए एक सामान्य छात्र और एक दिव्यांग छात्र को समान शिक्षा प्राप्त के अवसर मिलने चाहिए। तो ये देखिए दो मैंने आपके योजनाएं आपको बताई, तो प्रावधान, हालांकि प्रावधान तो बहुत ही ज़्यादा हैं, यदि आप इसे अपनी बुक से तैयार करेंगे तो बारह से पंद्रह प्रावधान यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। यदि मैं बारह से पंद्रह प्रावधान यहाँ पर आपको बताऊंगा तो वीडियो दोस्तों तो बहुत ज़्यादा देखिए लंबा हो जाएगा। लेकिन जो मैं आपको ये क्वेश्चन जो बता रहा हूँ ना, इन्हें आप प्लीज़ नोट डाउन कर लीजिए और फिर आपने बुक में इन्हें ढूंढिएगा और फिर अच्छे से याद करिएगा। बाकी और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, जो मैं बता रहा हूँ ना इतना अगर आपने कर लिया तो आप मैक्सिमम नंबर से आसानी से पास हो जाएंगे। ठीक है, तो अभी देखिए मैं आपके लॉन्ग क्वेश्चन नहीं बता रहा हूँ, केवल शॉर्ट ही शॉर्ट है। मैं लॉन्ग भी देखिए आपके बताऊंगा, जितने भी आपके पेपर होते हैं उन सभी के लॉन्ग, उन सभी के शॉर्ट क्वेश्चन मैं आपके बताऊंगा। हालांकि मैंने अपने यूट्यूब चैनल Examरूम पर बीएड फर्स्ट ईयर और बीएड सेकंड ईयर से रिलेटेड एक प्लेलिस्ट ऑलरेडी बनवाई हुई है, जिसमें प्रीवियस ईयर के जितने भी पेपर आपके पूछे गए उन सभी के वीडियो मैंने देखे आपके ऑलरेडी अपलोड किए हुए हैं अपने यूट्यूब चैनल पर। उस प्लेलिस्ट को आप अच्छे से देख लीजिएगा। ठीक है, आपके आने वाले एग्जाम में आपको ये अंदाजा हो जाएगा कि किस यूनिवर्सिटी जो है ना किस तरह का देखिए क्वेश्चन का पैटर्न जो आपसे फॉलो करती है। ठीक है, वापस अपने टॉपिक पर आते हैं। अब देखिए स्वर्ण बाधित बालकों की पहचान बताइए। देखिए स्वर्ण बाधित, दृष्टिबाधित, स्वर्ण और दृष्टिबाधित, इन बालकों की पहचान। तो स्वर्ण स्वर्ण बाधित को आप अच्छे से पढ़ के जाइएगा, दृष्टिबाधित को आप बहुत ही अच्छे से पढ़ के जाइएगा। ठीक है, इन दोनों से कोई ना कोई एक क्वेश्चन यहाँ पर आपको जरूर पूछा जाता है, लेकिन हमने इस क्वेश्चन को ऐड किया है स्वर्ण बाधित बालकों की पहचान। देखिए बच्चों को सामान्य से जब बच्चों को है तो कक्षा में क्या होता है कि सामान्य से ना अधिक समस्या आती है। एक बच्चा एक कान से सुनने का प्रयास करता है। ठीक है, दूसरा क्या होता है, पीछे से बोले जाने पर बच्चों को सुनने की परेशानी होती है। बच्चा अधिक तेजी से या फिर अत्यंत धीरे से बोलता है, जिन्हें आपकी सुनने में तो दिक्कत होती है। बालक को समा, समस्या या उच्च उच्चारण करने का दोषपूर्ण वहाँ पर होते हैं। रेडियो या फिर टीवी के उच्चारण की देखिए आवाज़ जो है ना वो सुनता नहीं है, वो बहुत ही कम सुन पाती है, क्योंकि सुन, सुनने में दिक्कत है। आपके प्रश्नों का था विसंगतिपूर्ण जवाब, आपने पूछा कुछ और बच्चे ने बताया कुछ, इसका मतलब उसे सुनने में देखिए दिक्कत होती है। तो ये देखिए कुछ पॉइंट मैंने देखिए बताए हैं इसमें, इन्हें आप सब देखिए नोट डाउन कर लेगा और अच्छे से इन्हें पढ़ लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए पढ़ते हैं, देखिए मानसिक रूप से पिछड़े बालक कौन होते हैं। मानसिक रूप से पिछड़े पिछड़े बालक के बारे में देखिए ये भी क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में देखिए ये भी पूछा जा चुका है। तो मानसिक रूप से पिछड़े बालक कौन होते हैं इसके बारे में देखिए बात कर लेते हैं कि मानसिक रूप से मंद बच्चे सीखने और विकास में धीमे होते हैं। बिल्कुल देखिए जब उनका दिमाग उनमें कम होगा तो बच्चे बहुत ही मंद बुद्धि होंगे और सीखने के विकास में भी बहुत ही कम धीमी गति से वो सीखेंगे। उनकी मानसिक उम्र जो है ना उनकी वास्तविक उम्र से कम होती है, यानी कि आपका बच्चे की उम्र तो देखिए आठ दस साल होगी, लेकिन दिमाग से रूप से वो आपका चार या पाँच साल का ही आपको लगेगा, ठीक है। उदाहरण के लिए वो एक एग्जाम्पल मैं आपको बता दूंगा, सात साल का एक मानसिक रूप से विकलांग बच्चा तीन साल के सामान्य बच्चे के स्तर में देखिए आपको बात करता हुआ, काम करता हुआ देखने को मिलेगा, जबकि उसकी वह जो है चार साल का विकासात्मक देरी कर रहा है, यानी कि सात साल का बालक है लेकिन उसकी जो एक्टिविटी है वो एक छोटे बच्चे तीन साल तक के बच्चे की तरह ही है। तो सात साल का यानी कि चार साल का जो डिफरेंस उसमें आपको देखने के लिए भी मिलेगा मानसिक रूप से। हालांकि शारीरिक रूप से उसकी जो आयु है वो सात साल ही होगी, लेकिन मानसिक रूप से कितनी होगी, तीन साल होगी, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, देखिए कि सामाजिक शिक्षा में दृश्य श्रव्य सामग्री के महत्व को समझाइए। अब देखिए दृश्य श्रव्य सामग्री क्या होती है, मैं यानी कि देखिए जो दृश्य सामग्री वो होती है जिसे हम केवल देखते हैं, सुन नहीं सकते, ठीक है। और दृश्य सामग्री वो होती है जिसे हम देख सकते हैं लेकिन सुन नहीं सकते। लेकिन दृश्य और श्रव्य सामग्री यहाँ पर देखिए पूछा गया है जिसे हम देखिए देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं। जैसे कि देखिए अभी ये मोबाइल ही है या फिर लैपटॉप से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आप मोबाइल या लैपटॉप से आप पढ़ रहे हैं, तो आप देखिए इसे स्क्रीन पर भी देख रहे हैं और मेरी आवाज़ भी सुन रहे हैं, तो यही आपका देखिए दृश्य श्रव्य सामग्री का एक महत्वपूर्ण उदाहरण हो गया। दूसरा टेलीविज़न हो गया आपका, सिनेमा घर हो गया आपके, प्रोजेक्टर हो गया आपके, तो वो क्या आते हैं दृश्य श्रव्य सामग्री का देखिए आपके होते हैं, ठीक है। तो उस महत्व को मैंने आपको देखिए बता देते हैं कि श्रव्य और दृश्य सामग्री छात्रों की मानसिक भावना और संवेगात्मक दृष्टि से भी मनोवैज्ञानिक आवश्यकता की पूर्ति करते हुए उनको शिक्षा प्रक्रिया में सक्रिय रूप से भाग लेने में देखिए प्रेरित करती है। और इस प्रकार की जो सामग्री के माध्यम से छात्र जो है ना वो आपका शून्य केंद्र के माध्यम से ज्ञान प्राप्त करता है, यानी कि इस माध्यम से ना बच्चा बहुत ही जल्दी से सीख जाता है, वो इंटरेस्ट लेकर सीखता है। यदि आप किसी टेक्निकल वे में देखें तो शिक्षा दे रहे हैं, मोबाइल, लैपटॉप, सिनेमा या फिर प्रोजेक्टर के माध्यम से जब कोई भी आप कार्य करते हैं ना तो बहुत ही जल्दी से बच्चों को समझ में आ जाता है। तो यही देखिए इसके महत्व होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पर देखिए पढ़ते हैं फ्रेंड्स कि आधुनिक समय में सामाजिक और जो समावेशी विद्यालय की भूमिका आपको बतानी है, ठीक है। देखिए समावेशी विद्यालय में किस तरह की भूमिका है आज के समय में, यानी कि आधुनिक समय में।
तो इसमें देखिए थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि समावेशी शिक्षा का जो लाभ है वो दूरगामी होता है, यानी कि थोड़ा सा लंबी प्रक्रिया होती है इसकी। यह न केवल विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को लाभान्वित करता है बल्कि प्रत्येक बच्चे के समग्र सीखने के अनुभव को भी यहाँ पर देखिए वो बढ़ाता है। कौन बढ़ाता है? आपका समावेशी विद्यालय जो होते हैं। एक समावेशी कक्षा में छात्र एक दूसरे का सहयोग करते हैं, यानी कि सहयोग करना और समर्थन करना सीखते हैं। यानी कि भाई जब काफ़ी बच्चे, चाहे वो विकलांग है या फिर सामान्य या फिर विशिष्ट हैं, एक साथ जब बढ़े रहकर पढ़ेंगे, एक साथ रहेंगे, तो समावेशी शिक्षा में तो एक दूसरे का सहयोग भी वो देखे जरूर करेंगे, शेयरिंग एंड केयरिंग करना भी वो सीखेंगे, जिसमें सामान्य समुदाय की भावनाओं को बढ़ावा मिलता है जो स्कूलों के दीवारों से पर तक फैली हुई हैं। यानी कि सहयोग आत्मा को देखिए यहाँ पर देखिए आपको काफ़ी बढ़ावा मिलता है, ठीक है। समावेशी विद्यालय की जो भूमिका है आपकी होती है। तो ये देखिए कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए हमने कवर कवर कर लिए हैं। इन सभी क्वेश्चनों को आप अपनी कॉपी में नोट डाउन कीजिए, अपनी किताब में ढूंढिए और बहुत ही अच्छे से अपनी तैयारी करेंगे तो हंड्रेड एंड टेन परसेंट देखिए आप पास हो जाएंगे, ठीक है। लघु उत्तरीय प्रश्न मैंने आपको करा दिए हैं, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन देखिए मैं आपको कराऊंगा। सेकेंड ईयर में आपके जितने भी पेपर होते हैं उन सभी के शॉर्ट का आंसर टाइप और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन और आंसर देखिए मैं आपको इस Examरूम चैनल के माध्यम से देखे आपको करवाऊंगा। यदि अभी तक आपने मेरी प्लेलिस्ट नहीं देखी है B Ed second year B Ed first year की, तो आप उसे आप अच्छे से देख लीजिएगा। बीएड सेकंड ईयर में जो प्रीवियस ईयर में जितने भी पेपर हुए हैं उन सभी के वीडियो मैंने ऑलरेडी उस यूट्यूब चैनल में यानी कि प्लेलिस्ट में ऐड किए हुए हैं, उन्हें आप अच्छे से जरूर देखिए। इससे आपको ये पता चल जाएगा कि यूनिवर्सिटी किस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछती है, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो को यदि आप अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक तथा हमारे यूट्यूब चैनल Examरूम को सब्सक्राइब जरूर कर देगा तथा इस वीडियो को देकर अपने दोस्तों और सहपाठियों के साथ भी शेयर कर दीजिए ताकि वो भी मैक्सिमम नंबर से पास हो सकें दोस्तों। तो चलिए चलते हैं, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के साथ।